नमस्कार, छत्तीसगढ़ आज का मुद्दा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शरद द्विवेदी और आज का हमारा मुद्दा है मवेशियों पर महाभारत। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस जल्द ही सड़कों पर घूमने वाले मवेशियों को लेकर प्रदर्शन करेगी। 16 अगस्त से सभी जिलों के एसडीएम और कलेक्ट्रेट दफ्तर में कांग्रेस के नेता गौ सत्याग्रह करेंगे। आखिर विपक्ष को क्यों पड़ी सत्याग्रह की जरूरत और क्यों गरमाई गौठानों पर सियासत, जानिए इस रिपोर्ट के जरिए। फिर आते हैं डिबेट पर।
कांग्रेस पार्टी सरकार को यह चेतावनी देती है कि 15 अगस्त तक आवारा पशुओं के संबंध में सरकार कोई निराकरण करे, समाधान नहीं करेगी तो 16 अगस्त को कांग्रेस गौ सत्याग्रह करेगी।
छत्तीसगढ़ में आवारा मवेशियों को लेकर कांग्रेस ने एक बार फिर सरकार को अल्टीमेटम दिया है। अगर 15 अगस्त तक सरकार ने मवेशियों को लेकर एक्शन नहीं लिया तो कांग्रेस गौ सत्याग्रह करेगी। 16 अगस्त से फिर सड़कों पर उतरेगी कांग्रेस, सरकार के खिलाफ करेगी गौ सत्याग्रह। गौठान रोका छेका बंद करने से भड़की कांग्रेस। सरकारी दफ्तरों के सामने बांधेंगे आवारा मवेशी। एसडीएम दफ्तर, कलेक्ट्रेट, निगम ऑफिस पर प्रदर्शन। सभी बड़े नेता और कार्यकर्ता सत्याग्रह में होंगे शामिल। सड़कों पर मवेशियों की हर दिन हो रही मौत। जांजगीर चांपा और दुर्ग में सामने आ चुके हैं केस। 15 अगस्त को सरकार कर सकती है बड़ा ऐलान। सरकार क्या फैसला लेगी, इसका इंतजार कर रही कांग्रेस फिलहाल 16 अगस्त की तैयारी में है।
पहले तो अपनी सरकार में देखना चाहिए, एक साथ 20-20 गायों की मौतें हो रही है। कई ऐसे उदाहरण हैं। सबसे पहले आरोप लगाने से पहले अपने आप, अपने आप में झांक कर देखना चाहिए कि उनकी सरकार में ये राम राज्य की बात करने वाले गौवंश की रक्षा नहीं कर पा रहे हैं। इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या हो सकता है। गोटान बंद किया, विकल्प क्या था उनका? क्या बदले के भावना से बंद, बंद किए क्या? हम उनसे पूछना चाहते हैं।
कांग्रेस के गौ सत्याग्रह को सरकार महज दिखावा करार दे रही है। सीएम साय और अरुण साव ने इसी बहाने भूपेश के कार्यकाल के नरवा गुरवा बाड़ी को लेकर भी हमला बोल दिया।
अब पाँच साल उनका नरवा गरवा घुरवा बारी का परिणाम छत्तीसगढ़ की जनता देख चुकी है ना। कई जगह गायें मरी हैं, वो सबको देख चुकी है।
किस प्रकार से उन्होंने काम किया था, कैसे गौठानों में गौ माताओं की मौत होती थी, किस प्रकार से सड़कों में लगातार गौ मा गौवंश का नुकसान होता था। जब सरकार में थे तब इसी तरह से गौ माता के प्रति स्नेह दिखाना चाहिए था। आज राजनीति कर रहे हैं, जबकि हमारी सरकार इस दिशा में बहुत गंभीरता से काम कर रही है।
छत्तीसगढ़ में आवारा मवेशियों की समस्या काफी लंबे समय से चल रही है। गांव में किसान मवेशियों के फसल चर जाने से परेशान हैं, तो शहरों में दुर्घटनाएं हो रही हैं। लिहाजा प्रदेश में आवारा मवेशियों पर सियासी महाभारत जारी है। गौरव शुक्ला, बंसल न्यूज, रायपुर।
चलिए तो पहले देख लेते हैं वो तीन सवाल जिनके इर्द गिर्द हम कोशिश करेंगे कि ये बहस बहस रहे। क्या मवेशियों पर कांग्रेस का गौ सत्याग्रह राजनीति चमकाने की कोशिश है? क्या आवारा मवेशियों को लेकर लापरवाही बरत रहे हैं जिम्मेदार? क्या गौठान योजना बंद करने से सड़कों पर आए हैं आवारा मवेशी? ये तीन सवाल हैं और चलिए सीधे मेहमानों की तरफ हम रुख करते हैं। हमारे साथ हैं मुकेश शर्मा जी, प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के। बहुत स्वागत करता हूं मुकेश शर्मा जी का। धनंजय सिंह ठाकुर जी हैं, प्रवक्ता हैं कांग्रेस के, और दोनों ही प्रवक्तागण जो हैं वो अपनी संयमशील शैली के लिए जाने जाते हैं। मैं कोई दबाव बनाने की कोशिश नहीं करता कि ये कह के मैं ये कहीं विनम्रता से निवेदन कर रहा हूं कि हल्ला ना हो भैया, ऐसे बड़े आराम से अपन सब ओरे बात करें हैं भैया, ऐसा ऐसा कोई प्रयास नहीं है। सिर्फ ये है कि आप दोनों की बुद्धिमत्ता को प्रणाम कर रहा हूं हृदय से। और डॉक्टर अनिल द्विवेदी जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं। अनिल जी, जिस तरह से अब मवेशियों पर महाभारत है, क्या लगता है आपको? गौठान बंद करने की पीड़ा है, नरवा गरवा गुरुआ बाड़ी को बंद करने की पीड़ा है, या रोका छेका अभियान को बंद करने की पीड़ा है, या राजनीति चमकाने की कोशिश है, या दोनों का सम्मिश्रण है, दोनों की ही चीजें मिली हैं? जी
देखिए शरद जी, राजनीतिक दल यदि पशु वंश को बचाने के लिए, गौवंश को बचाने के लिए कुछ योजनाएं चला रहे हैं तो यह गलत नहीं है।
हम्म
और शुक्र है कि इंसानों से ज़्यादा उन्हें अब जानवरों और गायों की भी चिंताएं हो रही हैं।
जी जी जी
और प्रत्येक सरकार का अपना अपना काम करने का तरीका होता है। बीजेपी में गायें थीं, गौशालाएं शुरू की बीजेपी राज में पंद्रह साल में खूब गौशालाएं में गायें पाली गईं, उनके दूध भी निकले, दूध उत्पादन भी बहुत अच्छे से हुआ।
हम्म
लेकिन हमने देखा कि उसमें भी ऐसा नहीं है, वहां पर भी नुकसान गौवंश का हुआ। और कांग्रेस सरकार पांच साल रही, उसने भी गौठान योजना शुरू की और सिर्फ गाय वंश को बचाने के लिए ये योजनाएं उन्होंने शुरू की।
हम्म हम्म
और जितनी उनकी इच्छा शक्ति थी, जितनी उनकी शासन शक्ति थी, उस हिसाब से उन्होंने उसको काम किया।
हम्म।
लेकिन दोनों ही राजनीतिक दलों के कार्यकाल में जो एक घटनाएं दुखप्रद होती हैं वो ये है कि गायों की हत्याएं हो रही हैं, गायें जो हैं अकारण मारी जा रही हैं।
हम्म। हम्म।
और ये सड़क पे भी है। अगर कांग्रेस ने आज गौवंश को बचाने का अभियान चलाया है तो उसकी चिंता सड़कों में जो गायें मर रही हैं या जो पल रही हैं वो उनको लेकर के है। लेकिन ऐसा नहीं है कि इसमें सिर्फ बीजेपी दोषी है या कांग्रेस ही दोषी है।
जी।
घटनाएं बराबर हो रही हैं, दर्जनों की दर्जनों की तादाद में ट्रक से रौंद दी जा रही है गायें सड़कों पर, हाईवे पर हम दृश्य देखते हैं।
हम्म।
और इसमें सिर्फ सरकारों का दोष है ऐसा नहीं है, इसमें जो निजी मालिक है, पशु मालिक है, वो अपनी गायों को कैसे छोड़ देते हैं? उन्हें चिंता क्यों नहीं होती कि जिस तरह शाम को हर व्यक्ति अपने परिवार में आता है वैसे उसकी गायें क्यों नहीं आ रही है? वो उनकी चिंता और सुरक्षा क्यों नहीं करता है? सरकार का जो पशुपालन विभाग है वो क्या कर रहा है? इतना बड़ा पशु चिकित्सा विभाग है, भारी भरकम सरकार पर बहुत बड़ा खर्च है, लेकिन वो डॉक्टर क्या कर रहे हैं? वो वहां के जो मवेशी को सुरक्षा करने वाले वो क्या कर रहे हैं? तो एक तरह से मिली जुली चिंताएं हैं सबको गौवंश को बचाने के लिए, और इसमें बाकी जानवर भी शामिल है, वैसे ही भैंस भी वैसे ही शामिल है।
बिल्कुल अनिल जी। जी जी।
तो ये पशु वो हैं जो मनुष्य की उत्पत्ति के साथ प्रारंभ हुए और उसके विकास क्रम में अपना विकास योगदान दे रहे हैं, साथ में चल रहे हैं।
बिल्कुल जी।
इसलिए पशुओं को जितना इंसानों को बचाने की जिम्मेदारी है, वैसे ही सरकारों को पशुओं को भी बचाना होगा।
अनिल जी बहुत बहुत बिल्कुल मैं लौटता हूं, मैं लौटता हूं। जी जी। आपने बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा उठाया है। मैं आपसे बिल्कुल सौ फीसदी सहमत हूं कि इस पूरी बहस में जिनके मवेशी हैं वो गायब हो जाते हैं। और मेरा आग्रह है धर्माचार्यों से, चाहे वो पंडित प्रदीप मिश्रा हों, चाहे बागेश्वर धाम जी हों, चाहे रावतपुरा सरकार जी हों, जिनकी छत्तीसगढ़ में भी बड़ी मान्यता है, कि आप अपने प्रवचनों में जरा इन मवेशी के जो मालिक हैं इनसे क्यों नहीं अपील करते कि इससे बड़ा पाप, इससे बड़ा अधर्म और अनीति कोई नहीं है कि जब तक दुधारू है, पशु उपयोगी है मवेशी, तब तक तो वो आपका है, और जैसे ही वो सिलसिला टूटा तो आप उससे ऐसी आंख फेरते हैं कि जैसे तोता आंख फेर लेता है। बहरहाल ये दार्शनिक बात हो गई। आ, मैं अब चलता हूं मुकेश जी की तरफ। मुकेश जी, आप किस तरह देखते हैं, आ, क्योंकि बात संवेदनशील है, आ, आप भी सहमत हैं इससे कि गौवंश की रक्षा होनी चाहिए और बीजेपी भी इससे सहमत है, और पूर्ववर्ती जो सरकार रही है कांग्रेस की उसके भी प्रयास इस दिशा में रहे हैं। राजनीतिक टकराहट अपनी जगह है, आप क्या कहेंगे? जी।
<clears throat> देखिए शरद जी, निश्चित रूप से अनिल द्विवेदी जी ने जो विषय उठाया है वो गंभीर है और मैं भी आपके चैनल के माध्यम से लोगों से ये निवेदन करना चाहूँगा कि कम से कम जिनके घर के मवेशी हैं, पशु हैं, वो हमारे यहाँ गौ सेवा कहा जाता है, उसके सेवा करने से भी काफ़ी पुण्य मिलता है।
जी हाँ,
तो लोगों को भी इस चीज़ को समझने की आवश्यकता है कि अपने पशु को घर के अंदर सुरक्षित और सेवा करें।
गाय की पूंछ पकड़कर सनातन में वैतरणी पार करने की बात है साहब। जी जी जी।
लेकिन दूस, दूसरे तरफ गौवंश को लेके, गौ को लेके जो राजनीति करना चाहती है कांग्रेस पार्टी, उनको देखना चाहिए कि उनके समय में, उनके कार्यकाल में पाँच साल में यदि वो अच्छी योजना लाए होते, योजना पे अमल हुआ होता, ये गोठान का योजना लाए लेकिन सब कुछ कागज में था, वास्तविकता से बहुत परे।
हम्म लेकिन अब ये दायित्व तो आपका है मुकेश जी, छोड़ो कल की बातें, कल की बात पुरानी, अब आप लाइए नई अभिनव योजना।
नरवा गरवा गुरुवा बारी के नरवा गरवा गुरुवा बारी के अंदर में गांव-गांव इन्होंने गौठान का निर्माण करवाया था। उस उस गौठान के अंदर में गौठान तो बना, लेकिन पशुओं को रखने की परंपरा शुरू नहीं हुई और वो भ्रष्टाचार के भेंट चढ़ गया कहीं ना कहीं। यदि वो हुआ होता, वो व्यवस्था बन गई होती, तो निश्चित रूप से ये जो मवेशी अभी दिखते हैं सड़क में, वो नहीं दिखते। तो अब वो राजनीति इसमें करना चाह रही है, तो राजनीति करने के पहले पांच साल इन्होंने क्या किया है, सिर्फ कागजों में योजना बनाने से।
आप क्या कर रहे हैं सर मुकेश जी, आप क्या कर रहे हैं इस पर, आप कैसे सुलझाएंगे इस समस्या को?
देखिए, निश्चित रूप से गौ अभ्यारण्य की योजना है हमारी, अलग अलग जगह उनको एकत्रित करके उनके भोजन की व्यवस्था करें और व्यवस्थित रूप से रहे वो, और दुर्घटना में गौ की मृत्यु ना हो, ये सब चीज को ध्यान में रख के सरकार की ये योजना है। और पिछले दिनों भी सरकार, निश्चित रूप से सरकार गंभीर है। हमने गौ तस्करों को लेके भी सरकार ने अभी एक नया कानून लाया है कि यदि गौ तस्करी, आप गौ को इधर से उधर ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं आप, तो उसमें आपको बैनर लगाना पड़ेगा, आपको परमिट लेना पड़ेगा। दूसरी तरफ यदि इसके बावजूद कोई गौ तस्करी करता है तो उसके लिए कड़ी सजा, सात साल तक की सजा की प्रावधान रखा गया है।
चलिए जी जी, अच्छी बात है सर, अच्छी बात है जी,
तो भारतीय जनता पार्टी इस मुद्दे पे पूरी तरीके से गंभीर है।
बिल्कुल ठीक है। और मैं अक्सर सोचता हूं कि शरद जोशी जैसे व्यंग्यकार होते तो शायद एकाध व्यंग इस तरह का आ जाता कि अखिल भारतीय गौ महासंघ ने वोट का अधिकार देने की मांग उठाई है, जिससे राजनीतिक दल उनकी तरफ ध्यान दे सकें। बहरहाल धनंजय सिंह ठाकुर जी, क्या कहेंगे आप? जी
देखिए शरद द्विवेदी जी, मुझे तो भारतीय जनता पार्टी नेताओं के वक्तव्य को सुनता तो हंसी आता है। ये कहते हैं कि गोठानों का निर्माण कागजों में हुआ, दूसरी ओर कहते हैं कि गांव में गोठान दिख रहा है, पशुधन को रखने की व्यवस्था नहीं है। ये दो बात एक साथ कैसे होगी? बड़ा कंफ्यूज रहते हैं भाजपा के लोग। या तो कह दे कि गोठान का निर्माण ही नहीं हुआ, या कह दे कि गोठान में व्यवस्था नहीं है। पहली बात। दूसरी बात, ये गौ अभयारण्य की बात कर रहे थे। मैं आपके चैनल के माध्यम से प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री शाह जी से कहूंगा, चूंकि भारतीय जनता पार्टी गौ माता के नाम से राजनीति भी करती है, भाई आप जब गौ अभयारण्य बनाएंगे तब बनाएंगे। अभी जो गौठान बने हुए हैं जिसमें भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने ताला लगा दिया है, वो ताला आप खोल दीजिए और जो पशुधन सड़कों पर घूम रहे हैं उन पशुधन को वहां भेज दीजिए। वहां चारा पानी की अगर कमी की बात करते हैं वो व्यवस्था कर दीजिए। जब आप गौ अभयारण्य बनाएंगे तो पशुधन को गौ अभयारण्य में ले जाइएगा, क्योंकि आठ महीने में तो कुछ हुआ नहीं है। आठ महीने में बल्कि आठ सौ से ज्यादा पशुधन की सड़कों पर दुर्घटना से मौत हो चुकी है।
धनंजय जी, आपके बड़े नेताओं का एक प्रतिनिधि मंडल मुख्यमंत्री जी से क्यों नहीं मिल लेता है? भूपेश बघेल जी जाएं, चरणदास महंत जी जाएं, ताम्रध्वज साहू जी जाएं और कहें कि हमारी योजनाओं को करबद्ध प्रार्थना है कि आप उसका उपयोग कर लीजिए।
सदन में सदन में माननीय पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने ये अपील भी कर चुके हैं उनसे विधानसभा के सत्र के दौरान कि गोठानों में जब तक आप विकल्प नहीं, गोठानों को आप उपयोग कीजिए। पर इनको तो गोठान तरफ जाने में डर लगता है, क्योंकि ये गोठान जो है भारतीय जनता पार्टी की जो गौ माता की जो राजनीति है उनको चिढ़ाती है गोठान, क्योंकि वहां पशुधन रहते हैं। पशुधन के लिए चारा पानी की व्यवस्था किसान करते थे पैरादान करके। महिला स्व सहायता समूह वहां पर गोबर और गौमूत्र खरीदी करके वर्मी कंपोस्ट खाद बनाती थी। प्रदेश में आप देखेंगे द्विवेदी जी, दस हजार गोठान हैं और उसमें छह हजार से अधिक गोठान आत्मनिर्भर है, जहां सरकार की फूटी कौड़ी नहीं लगता है ना। लेकिन इनको चूंकि गोठानों का विरोध करना है, क्योंकि उसको कांग्रेस की सरकार ने बनाया है और भारतीय जनता पार्टी के जो गौ में राजनीतिक समूह में तमाचा मारा है, इसलिए चिढ़ते हैं। मैं तो नहीं अपील कर रहा हूं ना, आप जब गौ अभयारण्य बनाएंगे तब तक गोठानों का ताला खोल दीजिए, पशुधन को वहां रख दीजिए, फिर आप निश्चित बाजा गाजा के साथ गौ अभयारण्य में ले जाइएगा। पर इनके पास करने कुछ नहीं, आरोप लगाएंगे भ्रष्टाचार का। एक सेकंड दीजिएगा मुझे।
जी।
गोठान पे आरोप लगाते हैं भ्रष्टाचार का, बोलते हैं व्यवस्था है, आप व्यवस्था सुधार दीजिए, भ्रष्टाचार की जांच कराइए। आपने तो शराब में भी आरोप लगाया था भ्रष्टाचार का, शराब खुद बेच रहे हैं, सत्तर नई कंपनियों को ठेका के लिए बुलाए हैं, तो गोठानों में व्यवस्था सुधारने में क्या तकलीफ इनको हो रहा है? क्योंकि इनको गौ माता की तस्करी करवाना है। कह रहे थे मुकेश शर्मा जी की नीति बना है, अभी तो पास हुआ है कृषि उपज मंडी संशोधन विधेयक। आपकी सरकार ने तो नीति बना दिया है कि अब छत्तीसगढ़ के पशुधन को विदेश में बेचा जा सकता है, बांग्लादेश में, पाकिस्तान में, सऊदी अरब में। गौ माता वहां जाएगी, पता नहीं उनके साथ क्या होगा। तो ये इनकी नीतियां हैं, इनको करना कुछ नहीं, आरोप लगाना है, क्योंकि सरकार के पास कोई योजना ही नहीं है।
देखिए, सबसे महत्वपूर्ण चीज इसमें यह है कि जैसे रिटायरमेंट के बाद आपकी हमारी अपनी उपयोगिता की बात होती है, हम लोग अपने सुदीर्घ अनुभव की वजह से जो वरिष्ठ होते हैं, मैं इतना वरिष्ठ नहीं हूं सर, उदाहरण दे रहा हूं, नहीं तो आप सोचें कि मैं साठोत्तर पार का कोई पत्रकार हो गया हूं, लेकिन उसके बाद आप कंसल्टेंट की भूमिका, गौवंश को भी उपयोगी बनाने के लिए उनके गोबर, गौमूत्र और जो उत्पाद हो सकते हैं उनके लिए हमें गंभीर चिंतन मनन करना होगा। सिर्फ प्रवचन देने से, उपदेश देने से, राजनीति करने से इनकी, क्योंकि इनके असली संरक्षकों को जब तक हम गौवंश को रखने के लिए प्रेरित नहीं कर पाएंगे, वो हम चाहे दंड से करें, क्षमा सहित मैं कह रहा हूं, या हम उनको इंकरेजमेंट के साथ प्रेरित करें, नहीं तो आपकी योजनाएं बनती रहेंगी, आरोप लगते रहेंगे और अल्टीमेट जो हमारा नतीजा है। अनिल जी, आप सहमत हैं इससे?
बिल्कुल शरद जी, आप सही बात कह रहे हैं। और खासकर जहां जब आपने कहा कि गौ से जो बने प्रोडक्ट हैं, उत्पाद हैं, उनको आगे बढ़ाने की पहल सरकार को करना चाहिए। और जो इसको आगे बढ़ा रहे हैं, बाबा रामदेव जैसी कंपनियां हैं जो इसको आगे बढ़ा रही हैं, आज उनको कोर्ट में घसीटा जा रहा है कि आप मिलावटी सामान बेच रहे हैं। बहुराष्ट्रीय कंपनियां जो विदेशों से आकर के यहाँ सामान बेचती हैं कि फलाने बोर्नविटा पीने से आपकी ताकत दस गुना बढ़ जाएगी, उन पर कोई कार्रवाई नहीं होती। लेकिन बाबा रामदेव यदि सेवा कर रहे हैं, गौवंश को पाल रहे हैं, उनके आश्रम चला रहे हैं, तो सुप्रीम कोर्ट में भी उनको कहीं ना कहीं एक जवाबदेही उनकी तय होती है। बाकी कंपनियों की भी होनी चाहिए। और सरकारों को भी चाहिए कि जब तक स्वदेशी प्रोडक्ट, गायों से बने हुए प्रोडक्ट को आप बढ़ावा नहीं देंगी, उनसे निर्माताओं को बढ़ावा नहीं देंगी, हमारे स्वदेशी अर्थव्यवस्था उसी पर केंद्रित है। अथ-, अथर्ववेद में तो एक लाइन कही गई है गाय को लेकर के, गावो भगो गाव इंद्रो मां, मतलब गाय मेरे भाग्य और ऐश्वर्य का निर्माण करने वाली है, यह अथर्ववेद में कहा गया है। और ऐसे गायों को लेकर के गरुड़ पुराण में कहा गया है कि जो जिंदा व्यक्ति गाय को दान नहीं कर पाता है वह ऊपर जाकर के सिर्फ गाय की पूंछ पकड़ करके स्वर्ग प्राप्त कर सकता है, यह गरुड़ पुराण में कहा गया है। तो हमारी जो गाय की संस्कृति है, गौ माता का जो सनातन धर्म में विशेष महत्व है, वो सिर्फ सनातन धर्म तक सीमित नहीं है। इस लोकतंत्र में प्रत्येक धर्म को गाय का महत्व समझना होगा। ये जरूर है कि इस्लाम आने के बाद गायें काटी गई, गांव गायों को जबरदस्त तरीके से कत्लेआम किया। कत्लेआम वहीं से शुरू हुए, इस्लाम के समय से शुरू हुए कत्लेआम। और उन गायों को बचाने के लिए जिन साधु संतों ने अपना बलिदान दिया, उन बलिदानों की, उन बलिदानों का सम्मान होना चाहिए।
चलिए जी,
आपने ठीक बात कही शरद जी कि इस देश के शंकराचार्यों को यह आह्वान करना चाहिए अपने भक्तों से कि आप दान कीजिए ताकि हम गौ पाल सकें।
बिल्कुल अनिल जी, <clears throat> मैं लौटता हूं।
गाय से दूध मिलेगा, उससे घी निकलेगा, उससे गोबर बनेंगे, उससे कंडे बनेंगे और उससे हमारे आने वाली पीढ़ी दूध को पी करके सामर्थ्य शक्तिशाली बनेगी।
जी जी जी,
इसलिए गायों को बचाने का आह्वान होता है।
हमें बिल्कुल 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 अनिल जी, मुकेश जी जी जी, इस पे तमाम रिसर्च भी हुए हैं, चाहे गौमूत्र की बात करें या और चीज़ों की।
गौमूत्र तक में आप शरीर का अपना स्वास्थ्य का ख्याल रख सकते हैं।
दावा तो ये भी सामने आता है कि अगर गौवंश के साथ आप बैठें थोड़ी देर और उनकी गर्दन पर हाथ फेरें तो आपका तनाव शांत होता है। और मनुष्यों के बाद अगर कोई पवित्र योनि मानी जाती है, बल्कि मनुष्यों से भी कहीं अधिक कई बार, तो गाय की योनि मानी जाती, सनातन ऐसा कहता है।
गौवंश को हम प्रवचन से नहीं बढ़ा सकते सर, रक्षा नहीं कर सकते। इसके असली जो संरक्षक हैं, हमको रिसर्च के जरिए गौवंश की उत्पादकता बढ़ानी होगी, उनका दूध का समय बढ़ाना होगा, उनकी उपयोगिता के और तौर तरीके देखने होंगे। कैसे हम गौवंश के पूरे गाय बैल का उपयोग हम कैसे अपने कृषि तंत्र में कर सकते हैं, कृपया इसकी तरफ भी ध्यान दें। मुकेश जी, वक्त कम है, संक्षेप में बताइएगा।
देखिए, निश्चित रूप से आपने अच्छा विषय लिया कि गौवंश का पूरा पूरा साइकिल है कि गौवंश के द्वारा गोबर और गोमूत्र को मिला के जीवामृत बना के आप ये जो पेस्टिसाइड और ये फर्टिलाइजर का उपयोग कम कर सकते हैं, ऑर्गेनिक खेती के तरफ जा सकते हैं।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं
और सरकार इस दिशा में, केंद्र की सरकार ने बड़ी गंभीरता से एक करोड़ किसानों को इस ओर प्रेरित करने के लिए योजना भी बनाई है। लेकिन राजनीति करने वाली कांग्रेस पार्टी, गोवंश को राजनीति का विषय मानने वाली कांग्रेस पार्टी, अभी मैं सुन रहा था बा हमने ये कर दिया, हमने, अरे भाई आपने कर दिया तो गोवंश व्यवस्थित वहां रहते, गोठान खुला ही नहीं, गोठान को आपने व्यवस्थित किया ही नहीं है, आपको खाली राजनीति करना है। और पता नहीं इनको मालूम है कि नहीं है, उन्नीस सौ अड़सठ में दिल्ली के अंदर में केंद्र में सरकार थी इनकी, कैसी बर्बरता साधु संतों के साथ इन्होंने किया था, वो गौवंश की ही बात कर रहे थे। ये जो बात तो कहीं ना कहीं राजनीति करना और गौवंश के प्रति गंभीर होना, गौवंश को समझना, गौ की उपयोगिता को समझना, इसमें फर्क है, इसमें फर्क है।
जी। चलिए, वक्त कम है मेरे पास। जी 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 जी
हर चीज में तो इनके ऊपर में घोटाले का आरोप लगा, चाहे फिर वो गोबर हो, वर्मी कंपोज हो, गोठान के को लेके हो, और ये राजनीति करना चाहते हैं खाली इनको गौ।
जी चलिए चलिए चलिए, मैं लौटता हूं आपकी तरफ। जी, अगर वक्त रहा तो मैं लौटूंगा। धनंजय जी, जवाब दीजिए। उन्नीस सौ अड़सठ के अर्ली सेवेंटीज के जिस आंदोलन का जिक्र कर रहे थे मुकेश जी, वो करपात्री जी महाराज जो बहुत ही सनातन परंपरा के सिद्ध अनुयायी माने गए, उनके नेतृत्व में वो अभियान छेड़ा गया था। बहरहाल वो अतीत की बात है, लेकिन गौ रक्षा भारत का एक प्रमुख मुद्दा है। जी धनंजय जी, इसमें ठाकुर साहब कुछ आपको क्रिएटिव और समालोचनात्मक सुझाव और विचारों के साथ सामने आना होगा। सियासत के लिए बहुत मसले हैं, लेकिन यहां सियासत की जरूरत नहीं है। जी
मैंने तो पहले ही आपके चैनल में इस बात से शुरुआत किया है कि आप गौ अभयारण्य जब बनाएंगे तब बनाएंगे। आप पहले जो गोठान है उसे ताला तो खोल दीजिए। जो गौ माता के जो स्थल हमने बना कर रखा था गोठान, उसमें तो साई जी ने ताला लगा दिया है। और जो भारतीय जनता पार्टी गौ माता के नाम से राजनीति करती है, और अभी अनिल जी ने कहा ना कि गौ के पूंछ को पकड़ के वैतरणी पार कर लिए, तो भारतीय जनता पार्टी गौ माता के पूंछ को पकड़ के राजनीतिक वैतरणी तो पार कर ली, पर गौ माता कभी सेवा नहीं की। अभी हाल ही में इलेक्ट्रॉल बॉन्ड का बहुत बड़ा फंडा तो सामने आया ना, कैसे बीफ निर्यातक कंपनियों से 450 करोड़ रुपए का चंदा भारतीय जनता पार्टी लिया है, बीफ कंपनियों से कैसे इन्होंने वसूली किया, बीस कम, बीफ कंपनियों को कैसे मोदी सरकार ने सब्सिडी किया है। तो ये हम पे आरोप लगा सकते हैं, हम तो करें लगाइए आरोप, आप गोठान का ताला खोल दीजिए इस गौ माता के लिए। आपको गौ माता का सौगंध है भारतीय जनता पार्टी नेताओं को। आपने जो गोठानों में ताला लगाया है वो ताला तत्काल खोलिए और जब गौ भरण बनाएंगे, मैं आपसे कहता हूं आप बाजे गाजे के साथ गौ भरण ले जाइएगा, कम से कम हमारे गौ माता सड़कों पर मरेगी तो नहीं।
चलिए जी
इस सरकार को गौ माता की हत्या का पाप लग गया आठ महीने में।
जी जी जी,
अरे भाई, पाप तो उनको लगा है
आठ सौ से अधिक, आठ सौ से अधिक गांवों की
चलिए चलिए चलिए, बहुत बहुत
जिनको सत्ता से बाहर कर
हत्या भारत सरकार ने
अच्छी तरह से
दी
कर दिया है।
हम सब ने बात
छत्तीसगढ़ की
ये गौ,
की है।
जनता ने।
इस विषय को
गौ विरोधी लोग हैं, गौ हत्यारी
छत्तीसगढ़ की जनता
कड़वाहट के साथ ना घोलिए,
सरकार है ये, ये गौ हत्यारी
ने गौ
इस विषय में कड़वाहट मत घोलिए।
सरकार है। शराब दुकान में ताला नहीं लगाए पर गोठान में ताला
बहुत अच्छी बात हुई है, आप
हटा दिया है।
लगा दिए।
दोनों की कोशिशें हैं।
शराब दुकान में तो साफ कर दिए।
बहुत धन्यवाद मुकेश शर्मा जी, बहुत धन्यवाद धनंजय सिंह ठाकुर जी, बहुत धन्यवाद अनिल जी। आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद। महत्वपूर्ण बात यही है कि गौवंश की रक्षा उसी व्यक्ति को करने की प्राइमा फेसी जिम्मेदारी है जिसने उनको पाला है। अब वो उनसे पिंड इसलिए छुड़ाते हैं कि शायद उनके खाने का ठिकाना नहीं है, क्योंकि छोटी जोत का किसान अपना ही पेट नहीं भर पाता है तो मवेशी का पेट कैसे भरेगा। और यही वजह है कि इस असंतुलन को किसानी, खेती किसानी की बढ़ती लागत से जोड़कर देखा जाता है। एक संतुलित नजरिए से हमें इसे देखना होगा। सरकार के बिना हस्तक्षेप के ये नहीं सुलझेगा, लेकिन जो सक्षम लोग भी लालच और लोभ के वश में आकर अपने मवेशियों को छोड़ते हैं वो दंड के भी पात्र हैं इस दुनिया में भी और ईश्वरीय दुनिया में भी, क्योंकि उपयोगितावाद के सिद्धांत पर दुनिया नहीं चलती है साहब, ध्यान रखिए। और राजनीतिक दलों को भी ऐसे मसलों पर बहुत कंस्ट्रक्टिव अप्रोच के साथ सामने आना चाहिए, क्योंकि गौवंश जैविक खेती के लिए एक अत्यंत उपयोगी उपकरण है और हमें ये देखना चाहिए कि अंतिम समय तक कम से कम उनका जो गोबर है, ये उत्पाद या उनका मूत्र है, वो जैविक खेती के लिए अमृत संजीवनी है। बहुत सारी बातें हैं, लेकिन आगे आप देखिए कि हमारे खास बुलेटिन में पेरिस ओलंपिक में लहरा रहा है भारत का तिरंगा। विनेश फोगाट को लेकर भी बाकी है उम्मीद की किरण। कैसे? बुलेटिन देखिए, आगे देखिए प्राइम टाइम सहयोगी ऋषभ के साथ। नमस्कार।